तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे ताज़े हरे मटर की एकदम बहुत ही टेस्टी यूनिक Winter Special nashta, जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है, बहुत ही चटपटा और कुरकुरा भी है और साथ ही बहुत हेल्दी भी है। बच्चों से बड़े सभी को बहुत पसंद आने वाले हैं दोस्तों, और बनाना भी बहुत ईजी है। तो इसको बनाने के लिए देखो, सबसे पहले एक यहाँ पे मैं छोटे वाले मिक्सर जार लिए है, उसमें एक कप भर के ताज़े हरे मटर को धो के साफ करके ले लिए है। उसी के साथ एक इंच अदरक को काट के लिए थे और एक हरे मिर्च को भी इसमें डाल देंगे। आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हो तो और तीखा डाल सकते हो। उसी के साथ सात से आठ कलियाँ लहसुन की डाली है और एक मुट्ठी हरा धनिया डाले हैं। इसको लगा के बिना पानी डाल के पल्स मोड पे दरदरा पीस लेना है, इसका पेस्ट नहीं बनाना है दोस्तों। तो देखो, मैंने भी इसी तरह दरदरा इसको पीस लिए हैं। तो अभी इसको साइड में रख के आगे की तैयारी करते हैं। तो दोस्तों, आज के ये मज़ेदार सा नाश्ते को बनाने के लिए देखो, मैंने यहाँ पे थ्री फोर्थ कप जितना गेहूं के आटा यूज़ करूँगी। तो गेहूं के आटे के संग उसी का आपका मेजरमेंट करके वन फोर्थ कप जितना बारीक वाली सूजी डाल देंगे। आपके पास सूजी ना रहे तो आप यहाँ पे चावल के आटे भी डाल सकते हो। और हमने जो matar को एकदम दरदरा पेस्ट करके रखे थे ना, वही matar के मिक्सचर को इसमें डाल देंगे। सारे matar के मिक्सचर को मिक्सर जार से निकाल के ले लेंगे। स्वाद अनुसार नमक देना है। अभी यहाँ पे थोड़ा सा चीनी डालेंगे, एक छोटा चम्मच से भी कम। चीनी डालने से ना इसका बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा। और साथ ही एक छोटा चम्मच जितना धनिया पाउडर और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे। आपके पास दोस्तों चिली फ्लेक्स ना रहे तो आप इसकी जगह हरे मिर्च को भी काट के ले सकते हो। उसी के साथ एक छोटा चम्मच से भी कम रेड चिली पाउडर और एक छोटा चम्मच से भी कम गरम मसाला डालेंगे और थोड़ा सा हींग डालेंगे। दोस्तों यहाँ पर matar जो है ना थोड़ा गैस करता है, इसलिए हींग ज़रूर डालना। आपके पास हींग ना रहे तो आप यहाँ पे अजवाइन भी डाल सकते हो। आधा छोटा चम्मच जितना साबुत जीरा डाले हैं और एक प्याज को छोटा छोटा काट के लिए थे उसको भी डाल दिए हैं। और बहुत ही चटपटा खट्टा सा टेस्ट आने के लिए आधा नींबू का रस निचोड़ के डाल देंगे। पहले ये सारे सूखे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे क्वांटिटी अनुसार थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। तो एक संग ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो ये एकदम ढीला पड़ जाएगा। बस थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। इसका जो ये मिश्रण है ना, एकदम पतला नहीं बनाना है। देखो हमारा ये अच्छे से बन गया है। इसका कंसिस्टेंसी देखो इसी टाइप का रखना है, ना एकदम गाढ़ा और ना ही एकदम पतला। तो ये देखो हमारा ये बन गया है। अभी इसको फ्राई करने के लिए पहले से मैं गैस के ऊपर तेल को गर्म होने के लिए छोड़े थे। अभी दोबारा चम्मच से इसको अच्छे से चला लेंगे, फिर थोड़ा थोड़ा करके जितना आएगा उतना चम्मच से इसके ऊपर डालते जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों तेल का जो है ना पहले अच्छे से हाई फ्लेम में गर्म कर लेना है। उसके बाद गैस का फ्लेम को मीडियम टू लो पे रख के एक एक करके हम चम्मच से उठाते जाएंगे ये बैटर को और इसमें रखते जाएंगे, डालते जाएंगे।
अभी क्या करेंगे, साइड से इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा करके तेल छिड़कते जाएंगे। देखोगे एक दो मिनट के बाद ये जो है ना रेसिपी अपने आप ही तेल के ऊपर तैरना शुरू कर देगा। दोस्तों आप एक बार इस तरह से ये हरे मटर के नाश्ते को बना के ज़रूर देखना, बच्चों से बड़ों सब भी बहुत पसंद करेंगे। और आप इसको इस तरह बना के बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हो या फिर सुबह शाम के नाश्ते में ब्रेकफास्ट में भी बना के एंजॉय कर सकते हो। तो देखो एक साइड जब फ्राई हो जाएगा थोड़ा, तब हम पलट के दूसरे साइड को फ्राई करेंगे। दोस्तों यहाँ पे गैस का फ्लेम को मीडियम पे रखना है, ज़्यादा धीमी आंच पे इसको फ्राई करेंगे ना तो ये बहुत ही ऑयली बन जाता है, और अगर ज़्यादा तेज़ आंच पे फ्राई करोगे ना तो ये एकदम ऊपर से कलर पकड़ लेगा, लेकिन उतना क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो देखो तीन से चार मिनट इसको उलट पलट करके हमने फ्राई कर लिए हैं। हमारा ये जो matar का रेसिपी है ना, नाश्ता है ना, अच्छे से बन गया है। तो इसी तरह मैंने सबको बना लिया है। तो देखो दोस्तों बन के रेडी हो गया है हमारा ताज़े हरे मटर का स्पाइसी चटपटा काटलेट। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। आप इसको हरा चटनी के संग या फिर सॉस के संग सर्व कर सकते हो। तो दोस्तों मेरा आज का रेसिपी कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, और रेसिपी अच्छा लगे तो एक लाइक करना बिल्कुल ना भूले, और चैनल में न्यू फ्रेंड्स हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लेना। तो फिर मिलेंगे नई रेसिपी के संग। Bye bye.